नमस्कार एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सभी का ट्रेड टॉक के पॉडकास्ट में स्वागत है और आज सिंगापुर निफ्टी लगभग 65 से 70 पॉइंट्स नीचे ट्रेड कर रहा है। उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि हमने वापस यूएस मार्केट्स में एक बड़ा सेल ऑफ देखा शुक्रवार के दिन और इसके अलावा अगर आप एशियन मार्केट्स को देखते हो तो आज एशियन मार्केट्स में भी हमने अच्छी खासी नरमी देखी है। इसके अलावा मैक्रो फैक्टर्स में कोई बड़ा बदलाव नहीं है, लेकिन थोड़ी सी एक उनमें एक अपवर्ड एक्टिविटी देखी है जो हमारे मार्केट्स के लिए निगेटिव होती है। साथ ही साथ अगर हम ओवरऑल इस मार्केट्स को फ्लोज के बेसिस पे कंसिडर करें तो डोमेस्टिक फ्लोज में कोई बड़ा बदलाव नहीं है या कोई बड़े रुझान नहीं है। तो हमें वापस ग्लोबल क्यूज़ को काफ़ी क्लोजली फॉलो करना पड़ेगा और जैसे ग्लोबल क्यूज़ अनफोल्ड होते जाएंगे वैसे वैसे हमारे मार्केट्स उसको फॉलो करते जाएंगे। तो हमें ग्लोबल क्यूज़ को ज़्यादा फॉलो करना है इस पूरे हफ्ते में और इसी वजह से हमें लगता है कि इस मार्केट में हमें थोड़ा केयरफुल रहना ज़रूरी है। इस हफ्ते में हमें यूएस में जो फेड की मीटिंग होती है उसका हमें सामना करना है और उसका आउटकम थर्सडे के दिन आने वाला है। तो थर्सडे का दिन हमारे मार्केट्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और तब तक हमें लगता है कि इस मार्केट में वॉलेटिलिटी बढ़ती रहेगी। अगर टेक्निकली इस मार्केट्स को देखें तो मार्केट ने फ्राइडे के दिन यानी शुक्रवार के दिन 20 डेज सिंपल मूविंग एवरेज को रिटेस्ट कर लिया है। 18,450, 420 के लेवल्स के करीब जाने के बाद मार्केट में हमने एक रिबाउंड देखा, लेकिन ब्रॉडर फॉर्मेशन में और भी वीकनेस बना है और हमें लगता है कि ये मार्केट आने वाले दिनों में और भी गिर सकता है। तो यहाँ से अगर कोई भी अगर उछाल आता है, कोई भी अगर पुल बैक अगर आता है, रिबाउंड आता है, तो हमें 18,600, 18,700 के रेंज में हमारे पोजीशंस को और भी कम कर लेना है। इनफैक्ट जब तक मार्केट 18,900 के लेवल्स को क्रॉस नहीं करता तब तक हमें लगता है कि कोई भी पुल बैक कितना भी आए, हमें लगता है उसमें हमें कुछ पोजीशंस को कम करके थोड़ा कैश आउट करना ज़रूरी है। साथ ही 18,350 के नीचे हमें लगता है कि मार्केट में गिरावट बढ़ेगी और मार्केट ग्रेजुअली 18,100, 18,000 या 17,800 के लेवल्स को छू सकता है। 17,800 ये मार्केट के लिए एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट है। ये पूरे रैली का 50% एरिया है और इसी वजह से हमें लगता है कि जैसे ही मार्केट 18,000 के नीचे आएगा हमें लगता है कि इस मार्केट्स में कुछ खरीदारी बन सकती है। तो with a medium to long term view हम ये सलाह करेंगे कि अगर मार्केट 18,000 के नीचे आता है तो आप कुछ सिलेक्ट बाइंग बिल्कुल कर सकते हैं, बट अगर करंट लेवल से यानी 18,500 से अगर कोई पुल बैक देखने मिलता है तो हमें वहाँ पे पोजीशंस को कम करना है।
बैंक निफ्टी ने एक अच्छी खासी रैली दी है, अभी भी आउट परफॉर्मेंस बना है, लेकिन चवालीस हज़ार के ऊपर हमें लगता है कि बैंक निफ्टी में भी काफ़ी सारी अटकलें हैं। तो यहाँ पे अगर मार्केट करेक्ट होता है, यानी कि ब्रॉडर मार्केट निफ्टी फिफ्टी अगर करेक्ट होता है तो बैंक निफ्टी भी करेक्ट होते हुए नज़र आएगा, तो बयालीस हज़ार तक जा सकता है, यानी फोर्टी टू थाउजेंड तक वो भी करेक्ट हो सकता है। इसके अलावा हमें लगता है आईटी इंडेक्स में प्रेशर बना रहेगा थर्सडे के दिन तक, और कुछ एक सेक्टर्स यानी कि FMCG और सीमेंट कमोडिटीज़ के ऊपर हम फोकस करेंगे, क्योंकि क्रूड के दामों में लगातार हमने गिरावट देखी है और अगर ये गिरावट इसी तरह जारी रही तो ये दोनों सेक्टर के लिए ये काफ़ी बड़ा पॉजिटिव ट्रिगर बन सकता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप सभी के लिए मैं आज का दिन मंगल हो यही शुभकामनाएं करूंगा और आपसे मैं आज के लिए विदा लेता हूं। धन्यवाद।